इस वीडियो में बताऊंगा FIFA 19 अपने PC पे PS3 Emulator इंस्टॉल करके कैसे खेलें सीधा आजाना अपने किसी ब्राउजर पे यहां पे टाइप कर लेना RPCS3 इस फ़र्स साइट पे आजाना ऐसे डाउनलोड डाउनलोड डेक्स्टॉप सेव इसके साथ फ़र्मवेर भी चाहिए होगा PS3 फ़र्मवेर टाइप कर लेना इस पर साइट पैना स्क्रॉल डाउन अपडेट यूजिंग अ कंप्यूटर इसका एक्स्पैंड करो डाउनलोड PS3 अपडेट पर राइट क्लिक सेव लिंक एस डेक्स्टॉप सेव और यहां से कीप कर दो अभी एक अपडेट के लिए एक रस्टी साइट पैना गिटव वाली और लेट इस पर क्लिक करो स्क्रॉल डाउन करो रस्टी पी एसन एजी यूई विंडोज जिप इस पर क्लिक करना डेक्स्टॉप सेव अभी सब कुछ डाउनलोड हो चुका है तो ब्राउजर क्लोज कर दो इस डेक्स्टॉप पर आना एक न्यूव फोल्डर में आना यहां पर टाइप करना पी एस त्री और इसे यहां पर ड्राग कर लो अभी एस्ट्रैक्ट हेयर कर दो और इससे डिलीट कर सकते हो अभी डबल क्लिक एमुलेटर यहां दोने जगह टिक कर देना कंटेन्यू करना इस सबसे पहले फाइल में आना और इंस्टॉल फाम्वेर डेक्स्टॉप ओपन अभी जब तक फाम्वेर इंस्टॉल हो रहा है इसे क्लोज कर दो इंस्टॉल बाद में कर लेंगे हम सबसे पहले ओपन में आना इसको प्लोज कर दो बूट बाद में करेंगे अब यहां सीरियल में यहां पर जो सीरियल लिखा हुआ है यहां पर आना कॉपी इंपो में कॉपी सीरियल कर लेना अभी रस्टी पी एसिन को एस्ट्रैक्टेर करो डबल क्लिक करो और यहां पर वह सीरियल पेस्ट कर दो सर्च पॉर अपडेट्स डाउनलोड आल क्लोस कर दो यहां पर एक पैकेज का फोल्डर बन जाएगा अभी फाइल में आना इस्टॉल पैकेज़स डेक्स्टॉप पैकेज़स इसे ओपन कर दो येस ओके तो देख सकता अपडेट हो गया है अभी हम गेम बूट करने से पहले सेटिंग्स कर लेंगे क्रियेट कस्टम कंफिग्रेशन फ्रॉम ग्लोबल सेटिंग्स यहां पर सब कुछ डिफॉल्ट पर रहने देना जी पीउ में आना डारेक्ट फ्रेम लिमिट शिक्स्टी एंटी एलाइजिंग्स डिसेबल कर देंगे रिजल्यूशन स्केल थोड़ा सा आप अपस्केल कर सकते हो डिपेंड करता है आपका सिस्टम कैसा है टैनिटी भी रख सकते हो टूके भी रखके ट्राइज कर सकते हो यहां से वी सिंक अन कर लो बस वी एडवांस में आके और एक्स एक्स एफ एफ ओ एक्यूरेसी को अटॉमिक पर कर लो और बस और कोई खास सेटिंग्स नहीं है यहां से अप्लाइज करो सेव कस्टम गंपेग्रेशन अभी यह गेम पीसी पर अल्रेडी अवेलबल है पर अगर आप परचेज नहीं करना चाहते हो और किसी शेडी विबसाइट से क्राइग्स नहीं करना चाहते हो तो आप यह तरीका इस्तमाल कर सकते हो इसे खेलने का तो जब तक यह बूट हो रहा है हम अपने कंट्रोलर्स को सेट कर देंगे वह यहां से होगा पैड्स में आना और आपका जो भी डूल शौक या एक्स बॉक्स का एक्स इंपुट करके आता है इसे करके यहां से सेफ कर दो और बैस तो आगे इस वीडियो में आपको एक छोटा सा गेम प्ले मिलेगा जिसके बीच में मैं बिल्कुल भी बोलना पसंद नहीं करूंगा तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करना चैनल पर पहली बार आप तो सब्सक्राइब करना और मैं मिलूंगा अ Hi there everyone, Martin Tyler here, with me today Alan Smith as usual, and it is a friendly fixture we have for you. and this match features Borussia Dortmund against Chelsea this might be it, well saved that's a corner and today's referee, Hans de Notteborg he can hit it here, Schmeltzer, out in front of goal oh in goes the cross well the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle the defender got there first though terrific tackle Mario Goetze Max Lovitzel here's a chance he's gone for the chip here I hope the goalkeeper has read his mind oh he's tried to be too clever instead of putting his foot through it Pedro found his teammate well and he's dispossessed this is Chelsea's chance to show how good they are he might not find that easy today though no, I mean normally they do tend to dominate the opposition in one-on-one situations I think it's going to be a lot more even what a fine save oh fantastic goal and that was that team at their very best, Alan oh that's a lovely poacher's goal Johnny on the spot to tap it home so the first goal, it's 1-0 does love having the ball this fella just lent it to his teammate for a moment able to make a good interception Delaney Philip well he's standing there in an offside position the assistant could not miss him no he won't have an easier decision to make today here's Fabregas moving forward with some danger to the opposition now they're here Delaney Philip keeping the ball opportunity now great start Mario Goetze Philip well he has cleared the danger throw in now there's the ball in shot's on here well that's straight out the goalkeeper the midfield they've got it back via an interception space for the shot well he's caught offside trying to get in behind he'll say that the pass should have come a bit earlier under challenge that's good control contact Delaney can go in from here it'll be a throw fresh gone back to deal with that earlier incident yellow card he's one of my favorite refs he doesn't miss much this lad Marco Reus can he do it? Reus he's kept it out it's a corner peace check back out off the bar here's the shot oh it's the post good distance to the clearance then he was danger but he's cleared it now that's a throw Schmelzer Mario Goetze great passage of passing play there that will help ease the pressure Morata Eden Hazard Mario Goetze that was a chance to really get in at the goalkeeper running off the defender but he's run offside Axel Witzel Philipp Goetze and that's a fantastic goal much the better team and this is another moment to prove that well they've been knocking on the door and opening that door so many times during the match deservedly ahead restarting at 2-0 fantastic goal well scoring in any game is worthy of celebration when you get to it is special and he is feeling that special delight at the moment well it wasn't just about the quality of header that was good enough but the movement that allowed him to find that space that was the good bit well they've widened the margin now 3-0 they lead and the referee has signaled for half time 3-0 is the score line at this point I can't recall such a of the head I can't recall such a